जय हिंद साथियों, कैसे आप लोग? मैं ब्रजेश आपका अपना परिवार Exampur में स्वागत करता हूं। हम Exampur कलम से क्रांति। साथियों जल्दी से आप लोग हमारे साथ जुड़ जाइए। स्टार्ट करते हैं आपका मनपसंद Current Affairs का टॉपिक। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आगामी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित होगा आप लोगों के लिए, तो देर ना करिए, आप लोग जल्दी से मेरे साथ जुड़ जाइए। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आपको बताना है साथियों, किस राज्य ने छा-, <coughs> किस राज्य ने छात्रों को वीडियो व्याख्यान एवं अभ्यास उपलब्ध कराने के लिए ई लर्निंग के लिए मधु ऐप लॉन्च किया? आप लोग जल्दी बताओ कि किस राज्य ने छात्रों के वीडियो व्याख्यान अभ्यास उपलब्ध कराने हेतु ई लर्निंग के लिए मधु ऐप लॉन्च किया। दो-, देखो भाई कि अभी क्या हो रहा है, कोरोना वायरस के कारण बहुत सारे जो है स्कूल कॉलेजेस सब बंद पड़ा है और विद्यार्थी कैसे पढ़ेंगे। आप लोग खुशनसीब हो कि घर बैठे व्याख्यान सुन रहे हैं। कभी आपने देखा होगा जो आपके अनुज है, छोटे भाई बहन जो भी है, वे जो आठवीं नौवीं पांचवीं में पढ़ रहा है, उनके साथ समस्या हो रही है, उनको पता ही नहीं भाई मोबाइल कैसे यूज किया जाए, कैसे हम लोग व्याख्यान देखें। इसको लेकर के तो सरकार ने एक विशेष प्रकार के जो है मधु ऐप लॉन्च किया। तो आपको बताना है मधु ऐप ये किस राज्य ने लॉन्च किया है। ए है उड़ीसा, बी है उत्तर प्रदेश, सी है गोवा, डी है Maharashtra. Which state has launched Madhu app for e learning to provide video lecture and exercise to students? Comment करके जल्दी बताइए क्या उत्तर होगा भाई। ओके भाई नमस्ते, भाई नमस्ते, सबको नमस्ते। चलो लॉक लगाया जाए, क्या उत्तर होगा भाई देखते हैं। तो दोस्तों याद रखिएगा इसका सही जवाब ए हो जाएगा, ओडिशा हो जाएगा। तो दोस्तों ओडिशा सरकार ने एक क्या है कि दोस्तों वहां के एक, अ, विशेष प्रकार के स्वतंत्रता सेनानी थे, उसका नाम मधुसूदन दास थे। उत्कल गौरव के नाम से जाना जाता है मधुसूदन दास के नाम पर इन्होंने क्या किया कि मधु ऐप लॉन्च किया, जिनका उद्देश्य क्या है कि जो दूर दराज गांव में बच्चे रहते हैं और जिनको पढ़ाई में समस्या होती है तो वे एप्लीकेशन के माध्यम से पढ़ सकते हैं, होमवर्क पूरा कर सकते हैं। उड़ीसा सरकार का यह प्रयास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, उस एंड्रॉयड बग का क्या नाम था? एंड्रॉयड बग, बग मतलब वायरस दोस्तों, आपको बताना है उस एंड्रॉयड बग का क्या नाम था जिसके संबंध में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दिसंबर 2019 में सभी राज्यों को अलर्ट भेजा था।
Hula hullabaloo, humming bird, stand hog या कॉपी कैट, किस नाम से जाना जाता है? जल्दी से आप लोग कमेंट करके बताने का प्रयास करें। ओके, जल्दी से। चलो भाई, बहुत अच्छी बात है। ओके, देखते हैं क्या सही जवाब होगा। जल्दी बताओ आप लोग, उस एंड्रॉइड बग का क्या नाम था जिसके संबंध में केंद्रीय गृह मंत्रालय ने दिसंबर 2019 में सभी राज्यों को अलर्ट भेजा है? Hullabaloo, humming bird, state state hog या कॉपी कैट, क्या नाम होगा भाई? जल्दी से आप लोग बताएं। चलो भाई, उत्तर आ चुका है जनाब, बहुत अच्छी बात है। और एक बार सारे बच्चे वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर जल्दी से कर दीजिए भाई। चलो, बहुत अच्छा शानदार जवाब आप लोग का आ चुका है। इसका सही जवाब क्या होगा? स्टेट हॉग, एक खतरनाक विशेष प्रकार का वायरस आया है। और दोस्तों केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को सूचना भेज दिया कि अपना एंड्रॉयड फोन, ठीक है, इसको अच्छी तरह से आप लोग थोड़ा सा हाई अलर्ट में रखें ताकि ये खतरनाक वायरस आपके एंड्रॉयड फोन से सारे डाटा को चुरा ना ले। ठीक है दोस्तों, तो याद रखिएगा क्या है, जैसे आप ऑनलाइन यूज करते हो बहुत सारा चीज, तो आपके डाटा को ये ग्रहण करके किसको दे सकता है कि दोस्तों ये आतंकवाद टेररिस्ट को दे सकता है। ठीक है, चलो भाई, अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। आपको बताना है दिसंबर 2019 में किस एशिया विकास बैंक के दसवें अध्यक्ष के रूप में चुना गया? तो जल्दी से आप लोग बताने का प्रयास करें भाई, जल्दी बताओ भाई कि दिसंबर 2019 में किसे एशियाई विकास बैंक के दसवें अध्यक्ष के रूप में चुना गया। आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है, आप लोग जल्दी से सही जवाब देने का प्रयास करें भाई। चलो भाई, कोई बात गलती नहीं होता है, होने दो, आप लोग जवाब देने का प्रयास करें। चलो भाई, देखते हैं क्या उत्तर होगा। दोस्तों दिसंबर 2019 में किसे एशियाई विकास बैंक के दसवें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया? Masung Asakawa, Mitsuo Sato, Tadao Chino, Haruhiko Kuroda. भाई अलग अलग नाम है, ठीक है, आप लोग जरा सोच के जवाब दीजिए क्या होगा। चार ऑप्शन है, एक सही जवाब आपको देना है भाई। क्या उत्तर होगा? लॉक लगाया जाए, उत्तर ए होगा। ओके चलो भाई, बहुत अच्छा, आ, बच्चे जवाब दे चुके हैं और देखते हैं भाई क्या होगा। या बहुत अच्छा, तो दोस्तों उत्तर ए होगा। बहुत विद्यार्थी नाम नहीं लिख पाए, सीधा बता दिए असकावा, असकावा बिल्कुल सही जवाब है। अब बात करते हैं तो जवाब दे दिया, लेकिन अब क्वेश्चन पूछा जा सकता है एशियाई बैंक की स्थापना कहां हुई, हेडक्वार्टर कहां है? बिहार एसएससी में एक क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। चलो भाई, अब हम लोग बात कर लेते हैं एशियाई विकास बैंक।
एशियाई विकास बैंक, एशियाई विकास बैंक की स्थापना 1966 में हुआ था। इनका हेड क्वार्टर कहाँ है? हेड क्वार्टर मनीला में स्थापित है। याद रखिएगा कब स्थापित हुआ था? 1966 में, सबको पता है। एशियाई विकास बैंक का जो आ, ओके कहां पर हेड क्वार्टर है? तो उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में इसका आ, ये विकास आ, ये बैंक बनाया गया था। इसका जो हेड क्वार्टर है कहाँ है भाई? तो मनीला में है। याद रखिएगा मनीला, मनीला में इनका हेड क्वार्टर है। मनीला भाई किसकी राजधानी है? तो फिलीपींस की राजधानी है, ठीक है, फिलीपींस की राजधानी है, ठीक है भाई, उत्तर है याद रखिएगा। चलो अब हम लोग बात कर लेते हैं अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। फिनलैंड के फिनलैंड के 46 प्रधानमंत्री के रूप में किसे निर्वाचित किया गया है? यह 34 वर्ष की आयु में विश्व की सबसे कम उम्र की महिला प्रधानमंत्री बनी है। तो दोस्तों जल्दी से आप लोग बताने का प्रयास करें। देखो दूसरा क्वेश्चन ऐसे घुमा करके पूछा जा सकता है, विश्व के सबसे कम आयु की प्रधानमंत्री बनने वाली महिला कौन है? विश्व के सबसे कम आयु की प्रधानमंत्री बनने वाली महिला का नाम बताएं, क्या उत्तर होगा? जल्दी आप लोग बताओ भाई। कत्री कुलमणि, सना मिर्ला मारिन, क्रिस्टा किरू, ली एडरसन। कमेंट करके जल्दी आप लोग बताने का प्रयास करें। स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है मेरे प्यारे भाई बहनों, और जल्दी जल्दी आप लोग सही जवाब देने का प्रयास करें। चलो बहुत अच्छी बात है, जल्दी से आप लोग बताने का प्रयास करें क्या उत्तर होगा। बी उत्तर हो जाएगा। कुछ लोग क्या बता रहे हैं? ओके आ, ओके बहुत अच्छी बात है। उत्तर क्या होगा? साना मिर्ला मारिन, साना मिर्ला मारिन उत्तर हो जाएगा, सोनिया मिर्जा नहीं होगा, ठीक है। साना मिर्ला मारिन ये कहाँ के हैं? फिलीपींस के हैं दोस्तों, याद रखिएगा। और इसके बारे में हम लोग बात कर लेते हैं, फिनलैंड की है, माफ करेंगे, फिनलैंड के छियालीसवें प्रधानमंत्री बने, अब तक के सबसे कम उम्र के प्रधानमंत्री। अच्छा बताओ, भारत की प्रथम महिला, ठीक है, प्रधानमंत्री कौन बने थे? तो दोस्तों याद रखिएगा इंदिरा गांधी। ओके चलो भाई बात करते हैं। ओके इसके बारे में आपने देख लिया, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम लोग बात करते हैं अगला एक क्वेश्चन आपको जवाब देना है। भारत का सबसे, भारत के सबसे कम उम्र के सांसद बनने वाला व्यक्ति कौन है? कमेंट करके बताओ तो जाने। किस राज्य को उसके सुगम्य भारत का अभियान के लिए दिव्यांगजनों के पुनर्वास हेतु उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया? तो बताना है तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश या महाराष्ट्र। किस राज्य को उसके सुगम्य भारत अभियान जो चलाया गया था, इसी के तहत क्या हुआ, दिव्यांग जनों के पुनर्वास हेतु उत्कृष्टता के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्रदान किया गया? किस राज्य को? तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या बिहार? कमेंट करके जल्दी आप लोग बताने का प्रयास करें मेरे प्यारे भाई बहनों। चलो मुर्मुर जी है, अरे क्या बात है भाई, आ, बहुत अच्छा। चलो भाई आ, जल्दी से आप लोग सही जवाब देने का प्रयास करें। क्या उत्तर होगा भाई? आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन आ चुका है और आपको जल्दी से बताना है। ओके चलो भाई, तो दोस्तों याद रखिएगा उत्तर प्रदेश होगा। 3 दिसंबर एग्जाम में पूछा जा सकता है, 3 दिसंबर 2019 को क्या हुआ कि भारत के उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू के द्वारा यह पुरस्कार उत्तर प्रदेश को दिया गया। ठीक है भाई, तो याद रखिएगा इन्होंने दिव्यांग, जो दिव्यांग व्यक्ति है उनके पुनर्वास के लिए उत्तर प्रदेश के सरकार ने सराहनीय कार्य किया, इसीलिए दोस्तों इनको केंद्र सरकार के द्वारा विशेष जो है उनको पुरस्कृत किया गया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, कौन सा देश विश्व का सबसे नवीन राष्ट्र बनने के लिए तैयार है, जहां 98% मतदाताओं ने क्या किया, अपने जन्म संग्रह में पपुआ न्यू गिनी से स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए अपना मत दिया। मतलब कह सकते हो वर्तमान समय में वे कौन सा राष्ट्र है जो कि पपुआ, पपुआ न्यू गिनी से स्वतंत्र होकर के अलग राष्ट्र बनाना चाहते हैं? कमेंट करके बताइए। न्यू मेक्लेनबर्ग, बी है आपका बोगेनविले, सी है आपका मानुस, डी है आपका मिलन बे। चलो भाई देखते हैं क्या उत्तर होगा। ओके चलो भाई अब देखते हैं क्या उत्तर होगा, जल्दी आप लोग बताओ भाई। चार ऑप्शन है कि अभी हाल ही में भाई 98% जनता ने कहा कि न्यू पपुआ गिनी से अलग होकर के हम लोग नया राष्ट्र बनाएंगे। उत्तर क्या होगा, आप लोग जल्दी से जवाब देने का प्रयास करें। चलो भाई बहुत अच्छी बात है। ओके जल्दी से भाई, लेट नहीं करना है, जल्दी जल्दी आप लोग सही जवाब देने का प्रयास करें। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलो लॉक लगाया जाए। उत्तर आ, कपिल जी और कौन है भाई, आ, अजीर वोलोंग। ओके कुछ बच्चे हमारे सही जवाब दे चुके हैं, प्रदुमन जी। ओके चलो भाई उत्तर क्या होगा आपका, बी हो जाएगा, बोगेनविलो। बात करते हैं कि दोस्तों दिसंबर की बात है, ज्यादा लंबा समय की बात नहीं है, रिसेंटली बात है कि वहां के लोगों ने क्या किया कि दोस्तों 98% लोगों ने जो न्यू पपुआ गिनी के थे, कहां के, न्यू पपुआ गिनी के थे, इन्होंने कहा कि भाई हम नहीं रहेंगे, हम न्यू पपुआ गिनी में नहीं रहेंगे, यहाँ की सरकार हमें विकास में मदद नहीं दे रही है। और दोस्तों क्या हुआ, ये अलग, देखो ये है कहां, बात कर लेते हैं, ये दक्षिणी हिंद महासागर, देखिए ये कहा दक्षिणी प्रशांत महाद्वीप, दक्षिणी प्रशांत महासागर में, दक्षिणी प्रशांत महासागर में द्वीप बहुत छोटे-छोटे हैं और उसमें से एक न्यू पपुआ गिनी है। इसके ठीक आपका पूरब और उत्तर वाले जो दिशा है, क्षेत्र है, यहाँ पर छोटा सा एक द्वीप है जिसका नाम है बोगेनविलो। बोगेनविलो ने, बोगेनविलो जो क्षेत्र है, राज्य है, वहां के लोगों ने मत दे करके कहा कि मैं अब अलग स्वतंत्र राज्य बनाऊंगा। ठीक है भाई, चलो पूछा जाएगा ये कहाँ क्षेत्र है, तो दोस्तों दक्षिणी आपका प्रशांत महासागर में। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। अच्छा कोई एक जवाब तो बता दो भाई, दक्षिण आपको बताना है प्रशांत महासागर का आकार कैसा है, shape of Pacific Ocean. Okay, आप लोग बता सकते हो, जल्दी बताओ प्रशांत महासागर का आकार कैसा है। ठीक है, जो कि विश्व का सबसे बड़ा, विश्व का सबसे बड़ा महा, आपका क्या है कि महासागर है। प्रशांत महासागर आपका सबसे बड़ा महासागर है और सबसे गहरा भी है। उसका आकार कैसा है बता दो। प्लास्टिक अपशिष्ट से डीजल का उत्पादन करने के लिए भारत का पहला संयंत्र स्थापित किया गया है। दोस्तों देखो, कूड़ा करकट जितने भी है, प्लास्टिक है यार, कचरा है, और अगर ये मवेशी खा लेता है ना, खाने के बाद उनके क्या होता है कि अंदर पेट में जो है ये प्लास्टिक चला जाता है, उसके बाद क्या होता है वो मवेशी मर जाते हैं। और इसको निपटाना करना आसान नहीं है, प्लास्टिक जल्दी गलता ही नहीं है। तो सरकार ने नया दिमाग लगाया कि क्यों नहीं इसको, इस पर रिसर्च करके इससे डीजल बनाया जाए। ओके, तो अब आपको बताना है। ओके, क्या उत्तर होगा भाई? बहुत अच्छा रॉकी जी, त्रिभुजाकार, बहुत अच्छी बात है, ट्रिंगल शेप का है, चतुर्भुजा नहीं है। इस पर कई किताब में चतुर्भुजा लिखा हुआ था, इसीलिए मैं आप लोग से पूछा, कई किताब में गलती कर रखा है। और देखा जाए प्रशांत महासागर का जो शेप है त्रिभुज आकार का है, ट्रिएंगल शेप का है। ठीक है, नोट कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, प्लास्टिक अपशिष्ट से डीजल का उत्पादन करने के लिए भारत का पहला संयंत्र कहां स्थापित किया गया है? मथुरा में। अरे मथुरा कहां है? बिहार में है ना? अरे नहीं भैया, उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, आगरा मथुरा के पास में है, याद रखिएगा। मथुरा की बात करते हैं, हेमा मालिनी, हेमा मालिनी वहां की संसद है। उन्होंने क्या किया दोस्तों कि प्लास्टिक से जो कचरे हैं इनसे डीजल, प्लास्टिक जो कचरे उसमें आपका पोलोथीन है, इनसे एक कचरे को क्या किया जाएगा कि लगभग 600 डिग्री सेंटीग्रेड पर उनको गर्म किया जाएगा। उसके बाद दोस्तों क्या होगा, उनसे जो अपशिष्ट प्राप्त होता है, जो गैस मिलेगा, जो हानिकारक गैस है, वे गैस को एक गुब्बारा नुमा, ठीक है, गुब्बारा नुमा आकार का जो एक यंत्र उसमें इकट्ठा किया जाएगा और उनसे जो विशेष अपशिष्ट पदार्थ निकलेगा उसे डीजल बनाया जाएगा। ये कहां पर? तो मथुरा में स्थापित किया जा रहा है। नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है भाई। ओके चलो, बहुत अच्छा शानदार प्रयास आप लोग का हो रहा है। चलो भाई, अब हम लोग बात कर लेते हैं अगला क्वेश्चन। ओके, अब पूछा जा सकता है कि ये जो एनर्जी किस पे आधारित है, सरकार का है, पूर्ण रूपेण गवर्नमेंट पैसे देगी? नहीं, यह पीपीपी मॉडल पर आधारित है। ठीक है, इसमें प्राइवेट और पब्लिक दोनों सेक्टर मिलकर के काम कर रहे हैं, ठीक है भाई। चलो भाई बात करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आपको बताना है, विश्व आर्थिक मंच W E F, okay, world economics forum की बात करते हैं, द्वारा जारी 2019 के वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 4.0 में भारत का स्थान क्या है? आपको बताना है। आर्थिक मंच डब्ल्यू ई एफ के द्वारा जारी किया गया, वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम के द्वारा जारी किया गया वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 4.0 में भारत का स्थान कौन सा है? 70, 60, 75 या 68? क्या होगा? कमेंट करके जल्दी से आप लोग बताने का प्रयास करें। ओके चलो भाई जल्दी से आप लोग बताने का प्रयास करें और साथ में लाइक शेयर भी करते जाइए। पीपी मीन क्या होता है? अरे भाई पब्लिक बताया आप लोग को, प्राइवेट, ठीक है, पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होता है ट्रिपल पी का मतलब, ठीक है। हिंदी भी बोल दूं, चलो हिंदी में भी लिख लो, आपका क्या होगा, सार्वजनिक निजी भागीदारी। भोजपुरी में भी बोलूं, अरे वही होगा, ठीक है। चलो भाई अब हम लोग बात कर लेते हैं कि वैश्विक प्रतिस्पर्धा सूचकांक 4.0 में भारत का स्थान। दोस्तों बात करें 2019 की, 2019 में भारत का स्थान 68 था। वर्तमान समय की बात करें 2020 की बात करें, 2020 में भारत का स्थान दोस्तों और बिल्कुल लुढ़क गया, 4 अंक जो है और लुढ़क चुका है। और वर्तमान समय में बात किया जाए तो भारत का स्थान 72 पर आ चुका है, ठीक है दोस्तों। चलो अब बात करते हैं अगला क्वेश्चन। यह रिपोर्ट जारी कौन करता है? विश्व आर्थिक मंच, ठीक है, वर्ल्ड इकोनॉमिक्स फोरम। अगला बात करते हैं बिहार सरकार ने किस पूर्व केंद्रीय मंत्री की जयंती, ओके, बिहार सरकार ने किस पूर्व केंद्रीय मंत्री की जयंती को हर साल, हर साल राजकीय समारोह के रूप में मनाने के फैसले को मंजूरी दे दी है? अरुण जेटली, सुषमा स्वराज, अनंत कुमार, नीतीश कुमार। क्या होगा भैया बोलो जल्दी से, आप लोग ही बताएंगे। अरे आपको ही बोल रहा हूं, आप लोग जवाब दीजिए जल्दी से, क्या उत्तर होगा? लॉक लगाया जाए। चलो भाई देखते हैं क्या उत्तर होगा। 72, हाँ सबको याद है, बहुत अच्छी बात है भाई। पहले 19 में 68 था, जो मैं आपको बताया प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत का स्थान 2019 में 68 पे था, अब जो है आपका किस रैंक पर आ चुका है, 72 पे आ चुका है, ठीक है। चलो भाई आप लोग जवाब जल्दी से देने का प्रयास करें, क्या उत्तर होगा भाई? ओके चलो लॉक लगाया जाए। अ, अरुण जेटली, बहुत अच्छी बात है, शानदार प्रयास है भाई, धन्यवाद। अरुण जेटली की बात करते हैं, ये दोस्तों वित्त मंत्री भी रहे और क्या हुआ कि अगस्त में, ए, सॉरी अगस्त, हाँ यस अगस्त 2019 में ये भगवान के प्यारे हो गए और इन्हीं, इन्हीं के जन्म दिवस जो है, अ, 28 दिसंबर, 28 दिसंबर को राजकीय समारोह के रूप में बिहार सरकार मनाएंगे, ठीक है। इसके लिए पटना में क्या हुआ, बहुत बड़ा जो है इनकी प्रतिमा का, ठीक है, प्रतिमा भी बनाया गया पटना में, तो आप लोग याद रखिएगा। नीतीश कुमार ने ये प्रतिमा बनवाए और विशेष रूप से कहा कि भाई अब प्रत्येक 28 दिसंबर को इनके जयंती मनाई जाएगी। ठीक है, अब बात करते हैं, लेकिन इसके बदला में कम से कम युवाओं के लिए कुछ सोच लेता, युवाओं की नौकरी दे देता, कितना कल्याण होता है यार। गवर्नमेंट को थोड़ा सोचना चाहिए कि हमारे युवा जो भी है उनसे कुछ अच्छा अच्छा काम भी कराया जाए। ओके, केंद्रीय गृह मंत्रालय ने किस राज्य में सशस्त्र बल विशेषाधिकार कानून ओके को छह महीने के लिए बढ़ा दिया गया? ठीक है, आप सपा के बारे में बताना है कि एक विशेष प्रकार का सशस्त्र बल विशेषाधिकार कानून है और छह महीने के लिए फिर से बढ़ा दिया गया है। कमेंट करके बताइए नागालैंड, मेघालय, सिक्किम या त्रिपुरा, क्या उत्तर होगा भाई? जल्दी से आप लोग बताने का प्रयास करें। ओके, हाँ मूर्ति भी बनवाया है, मूर्ति बना करके सबसे अगरबत्ती दिखाएंगे, ओम जय जगदीश हरे। अरे भैया युवाओं के लिए कुछ सोच मेरे भाई, तब तो कल्याण होगा, नहीं तो फिर इलेक्शन में हमारे युवा लोग रोला देंगे, तब क्या करोगे? ओके चलो अब आप लोग बात करते हैं। ओके दोस्तों, आप लोग अधिक से अधिक कम से कम ट्वीट करके, अभी देख रहे हो पूरा जो है आ, ये गर्म है, माहौल गर्म चल रहा है, आप लोग ट्वीट अधिक से अधिक करके अपने बा, अपने बातों को वहां तक पहुंचाने का प्रयास करें ताकि सरकार को भी पता चले। ओके, अब हम लोग बात करते हैं दोस्तों, आ, एक कानून की बात करते हैं तो नागालैंड गवर्नमेंट, क्योंकि समय कम है और अब हम लोग बात करते हैं नागालैंड। नागालैंड में क्या है कि दोस्तों बहुत मतलब कह सकते हैं ना संवेदनशील वो जगह है और मतलब देख सकते हैं कि वहां क्या है कि पास में म्यांमार है, म्यांमार देश से सीमा लग रहा है। और दोस्तों विशेष जो है आपका सशस्त्र बल कानून जो आया था पहली बार 1958 में आया था, 1958 में आया था। इसके तहत इसके तहत सेना ने बुलाइए, सेना ने किसी को पकड़ करके उसको अंदर डाल सकती है। ठीक है दोस्तों, ये विशेष कानून के तहत आता है और पहले नॉर्थ ईस्ट के कई राज्यों में लागू था, फिलहाल बंद हो चुका है, अभी नागालैंड में ये जारी है। ठीक है भाई, तो दोस्तों एक बार सारे लोग लाइक और शेयर कर दीजिएगा और ये क्वेश्चन घर के लिए है, आप लोग कमेंट करके जरूर मुझे बताएंगे। नासा ने हाल ही में मंगल ग्रह पर अध्ययन करने के लिए किस मिशन को लॉन्च किया है? ओके, क्यूरियोसिटी 2020, मार्च 2020 और आपको बताना है हर्मिंग वन, आपको बताना है दोस्तों ये सात महीने में मंगल ग्रह पर पहुंच जाएंगे। ठीक है साथियों, आपको कैसी वीडियो लगा आप लोग कमेंट करके मुझे जरूर बताएंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय Exampur, कर विजय Exampur.